आ छप्पनिया बड़ा अकाल का कहर इतना भयंकर था कि भूख और पानी की कमी से लोगों के शरीर हर एक हड्डी को साफ साफ देखा जा सकता था। लोग इस कदर कमजोर हो गए थे कि लोगों को चलने फिरने, यहां तक कि खड़े होने के लिए भी सहारा चाहिए होता था। इसके लिए लगभग हर घर में खूंटे गाड़ दिए गए थे। राजस्थान में खूंटे गाड़ने का मतलब होता है एक लंबे डंडे को जमीन में गाड़ देना, जिसका सहारा लेकर लोग खड़े हो सकें, चल फिर सकें और अपना दैनिक काम कर सकें। जब अनाज की कमी आई तो लोग एक दिन छोड़कर एक दिन खाना खाने को मजबूर हुए। लेकिन ये तबाही यहीं नहीं रुकी। हालात इस कदर खराब हो गए कि लोग भूखमरी में पहले काकड़ियां मतीरे के बीज खाने को मजबूर हुए। जब वो भी खत्म हुए तो पैधों की छाल खाई। जब सूखे से वो भी खत्म हुई तो लोग बेर, वनस्पति और झाड़ झंखाड़ खाने लगे। एक समय तो ऐसा आया कि ये सब भी लोगों के आसपास के मीलों के इलाके में खत्म हो गए। इसके बाद लोग बेर की बची हुई गुठलियों का चूर्ण बना उसे पानी के साथ खाने को मजबूर हो गए। जब लोगों के लिए हर रास्ता बंद हो गया तो वो सूखी हुई घास को उबाल कर खाने लगे। अकाल की कालिमा लोगों पर इस कदर गहराई की लोगों का खून धीरे धीरे खाने और पानी की कमी से सूख गया। इस अकाल से आम जनता ही नहीं, राजपुताना के राजा महाराजा भी जूझ रहे थे। राजपूताने के कई राजाओं ने जनता को इस भयंकर त्रासदी से बचाने के लिए अकाल राहत के कई कार्य किए, जिसमें मुफ्त खाने का प्रबंध सबसे महत्वपूर्ण था। इसके साथ ही रियासतों ने प्रजा के लिए जगह जगह आश्रय खोले ताकि भूखे लोग वहां पर खाना खाकर अपनी जान बचा सके। हालांकि यातायात के सीमित साधन व संचार माध्यमों की कमी के चलते लोगों तक पूरी तरह से मदद नहीं पहुंच सकी। इस व्यवस्था के चलते राजपूताने के कई शासकों के खजाने खाली हो गए और वो भारी कर्ज में डूब गए। उस दौरान ब्रिटिश सरकार के अधीन आने वाले प्रदेशों में अकाल से प्रभावित लोगों को राहत देने के लिए राहत शिविर खोले गए थे, लेकिन वहां भी लोगों को सीमित राहत ही मिली, जो नहीं के बराबर थी। आखिरकार एक दिन प्रकृति को भी मरुधरा के लोगों के हौसले के आगे झुकना पड़ा और एक लंबे आरसे के बाद जेठ महीने में मानसून ने दस्तक दी। जैसे ही मरुधरा में बादल गरजने लगे, कुछ लोगों की आंखें एक लंबी त्रासदी की खत्म होने की खुशी से भर आई, तो कुछ लोगों की आंखों में आंसू इस दौरान हुए या उनके किए कर्मों को याद कर आए। हमारे पूर्वजों ने साल दर साल इन अकालों की विभीषिका को बेमिसाल हौसले व बुद्धिमत्ता से झेला और संकटों के द्वार से खुद और परिजनों की जिंदगी की नैया को बड़े जतन से संभाल कर रखा।
हमारे बुजुर्गों ने कितना दर्द झेला, ये आज ऐसी कमरों में बैठकर ये वीडियो देखने वालों के लिए सोचना भी नामुमकिन है। लेकिन इस अकाल ने हमारे पूर्वजों की सामाजिक और आर्थिक दशा को गंभीर क्षति पहुंचाई, जिससे समाज में जातिवाद को काफी बढ़ावा मिला। इस अकाल के दौरान कई शिल्पकार व बुनकर जातियां भूखमरी के कारण अपना शिल्प छोड़कर पूरी तरह कर्ज में डूब गईं और आगे चलकर बंधुआ मजदूरों में परिवर्तित हो गई। इन जनतियों में बलाई बुनकर जाति भी एक थी, जिनकी सामाजिक स्थिति में भी काफी भयंकर गिरावट आई। राजस्थान से हजारों की संख्या में लोगों ने मालवा व अन्य स्थानों की ओर पलायन भी किया। इस भयंकर अकाल से राजस्थान के राजा महाराजाओं, ब्रिटिश सरकार और आम लोगों ने सीख लेते हुए कई ऐसे इंतजाम करवाए जिससे भविष्य में उन्हें और उनकी आने वाली पुश्तों को इस तरह का दर्द ना झेलना पड़े। राजस्थान के लोगों में इस अकाल से उभरने के बाद मानो दुनिया के किसी भी अकाल या प्राकृतिक त्रासदी का सामना करने का साहस आ गया था। इस भयंकर अकाल के चलते राजस्थान के कई लोग अपने घर परिवार छोड़ भारत के अलग अलग हिस्सों में बस गए। इन लोगों ने अपनी मेहनत और लगन का ऐसा जौहर दिखाया कि सारे भारत में मारवादियों के नाम से इनकी तूती बोलने लगी। भविष्य में अकाल का दुहक ना झेलना पड़े, इसलिए कई नहरों, जलाशयों और इमारतों का निर्माण कराया गया और भविष्य के लिए योजना बनाई गई, जिनमें खाद्यान्न उत्पादन को बढ़ावा देना, अमेरिका से लाल गेहूं मंगवाना, परमिट के जरिए लाल जमवार, लाल गेहूं, घाट आदि बांटना, हरित क्रांति की शुरुआत, भारतीय कृषि प्रणाली और बुवाई हेतु प्रयुक्त होने वाले बीजों की गुणवत्ता में परिवर्तन करना, अनाज के भंडारण के गोदामों में सरप्लस रखने के साथ सड़क और रेल परिवहन की सुविधाओं में विस्तार शामिल था।